करनाटक पर जैसे कुद्रत की तेड़ी नजर पड़ी है जो यहां केरल में फिर एक बार बार तवाही मचा रही है यहां बारिश बार से 35 लोगों की मौत हो चुकी है वही करनाटक में भी बार कहर बन कर टूट रही है घर बार में ढूब चुके हैं और शहर में सलाब घर कर गया है पूरा शहर पानी पानी है घरों के अंदर पानी, घरों के बाहर पानी, मंदिरों में पानी, स्कूलों में पानी, हेरपोर्ट तक पानी पानी कोई ऐसी जगह नहीं बची जहां पानी का गबजा ना हो भैंकर बाड की ये तस्मीरे केरल के अलग-अलग इलाखों से आई है केरल पर एक बार फिर कुद्रफ की टेड़ी नजर है बारिश और बाड ने जैसे केरल से कोई बदला लेने की ठानी हो केरल के कनूर जिले का हाल भी कुछ अलग नहीं है यहां भी भगवान का दर बाड की लहरों की भेंट चड़ चुका है मंदिर के अंदर पानी की लहरे दौण रही हैं और कोई भी कोना ऐसा नहीं बचा है जहां बाड ने कबजा नहीं कर रखा है मंदिर में कई फीट तक पानी ही पानी जमा है लगातार जारी बारिश और बार के चलती केरल के कई लाके सेलाब की मार जहिल रही है कहीं पानी का कबसा है तो कहीं लैंड्सलाइड ने लोगों की मुसीबते बढ़ा दी है पिछले साल की तरह बार भी वायनाड बार की भीशन मार जहिल रहा है वायनाड में भी पिछली बार की तरह बार भी तबाही का मंजर देखने लगा है लगातार जारी बारिश और बार ने इलाके का नक्षा ही बदल दिया है तस्वीने कोच्ची की हैं ने देखकर हलाद का अंदाजा असानी से लगाय जा सकता है ये हलाद एरपोर्ट की है जहां इतना पानी अंदर आ चुका है कि प्लेन को पानी के बीच से रसियों के जरीए खींचा जा रहा है एरपोर्ट के रनवे और बिल्डिंग के अंदर लहरे घुश शुकी है केरल के करीब साथ जिले भीशन बाढ़ की चपेट में है हलाद का जाइजा लेने के लिए सीम पिनरई विजय ने अधिकारियों के साथ मीटिंग की है केरल के साथ करनाटक भी जल प्रले से जूज रहा है यहां के गड़क इलाके में भारी बारिश के बाद नदी दाले उफान पर है यहां पर स्कूटी सवार ने पानी से घिरी सडक से गुज़रने की कोशिश की लेकिन इस खतरनाक पोशिश में स्कूटी सवार लहरों का शिकार हो गया और बाड में भै गया यहां कई जगाहों पर पानी के रफ्तार इतनी है कि सडकें पूरी तरह कट गई है बारिश से नदी की लहरें उफान पर आएं तो बांध बेकाभू हो चले हासन जिले में बांध के सारे गेट खोलने पड़े जैसे ही गेट खोले गए पानी इतनी रफ्तार से निकला कि लहरों के वेग ने लोगों को डरा दिया बाड की मार जहिल रहे करनाटक मेर फोर्स के जवान सैलाब में फरिष्टे साबित हो रही है यहां बाड के बाड घरों के छटों पर आसरा लिये लोगों को हेलिकॉप्टर के जरीए रेस्क्यू किया जा रहा है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि किस तरह बाड में फंसे लोगों को एर लिफ्ट किया गया सैलाब के संकट के बीच सीम येद्यूरप्पा ने हेलिकॉप्टर से बाड ग्रस दिलाकों का दौरा किया इस बीच येद्यूरप्पा जमीन पर भी उत्रे और लोगों के बीच पहुंचे सीम से मदद की गुहार के लिए लोगों की भीड इतनी बढ़ गई कि हालाथ पर काबू पाने के लिए पुलिस को लाठी चार्च तक करना पड़ा वायनाट से गोपी उन निथन, बिलगावी से नोलन पैटरिक पिंटो के साथ नादार जुन आज तक